नमस्कार, शाम के पांच बजने वाले हैं। dangal में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं chitra tripathi. देश की सियासत में धर्म सबसे हिट फॉर्मूला माना जाता है। हर पार्टी अपने एजेंडे के हिसाब से इस फॉर्मूले को भुनाती रहती है। त्योहारों का है मौसम, ऐसे में इसमें सियासी रंग चढ़ना शुरू हो चुका है। Rajasthan में रमजान में बिजली ना काटने का फरमान जारी किया गया तो Delhi Jal Board ने मुस्लिम कर्मचारियों को रियायत वाला आदेश जारी कर दिया है। वहीं दक्षिणी दिल्ली में मांस की बिक्री के आदेश पर हंगामा बरपा हुआ है। ऐसे में धर्म के नाम पर क्या है सियासत का ये पूरा का पूरा खेल, इस पर बातचीत के लिए हमारे साथ जुड़ेंगे खास मेहमान, लेकिन उसके पहले ये रिपोर्ट देखिए।
Rajasthan में अल्लाह के आबिदों के लिए अच्छी खबर है। अच्छी खबर है Rajasthan के रोजेदारों के लिए। अच्छी खबर यह है कि अब Rajasthan में मुस्लिमों को रात के अंधेरे में नहीं खोलना होगा रोजा, अंधेरे में नहीं करनी होगी इफ्तारी, क्योंकि अच्छी खबर आई है, मुस्लिम इलाकों की गलियां रोशनी से नहाई है। जोधपुर डिस्कॉम को सीधा आदेश जारी है ऊर्जा मंत्री की ओर से, जिसमें निर्देश है कि रमजान के महीने में बिजली दुरुस्त की जाए, मुस्लिम इलाकों में लगातार सप्लाई दी जाए।
ये आदेश तो हम हर, हर फंक्शन, हर धार्मिक फंक्शन जैसे होली हो, दीपावली हो, हम दीपावली पे भी मेंटेनेंस का जैसे रूल बनाते हैं, स्पेशल ड्यूटीज लगाते हैं। इसी तरह हर धार्मिक पर्व पे सप्लाई का सुचारू रूप चालू करने के लिए हम लोग निर्देश निकालते हैं। उसी तहत ये आदेश निकाला गया है।
डिस्कॉम के अधिकारी भले ही मंत्री के आदेश के बाद हर त्योहार में ऐसी ही तैयारियों की दलील दे रहे हैं, लेकिन BJP इस आदेश पर सवाल उठा रही है। नवरात्रि का जिक्र कर गहलोत सरकार पर पक्षपात वाला आरोप लगा रही है।
क्या उन्होंने कभी दीपावली पे ऐसा किया है क्या? यदि दिवाली पे किया होता तो रमजान पे भी ऐतराज नहीं था। तो आप खुद आप खुद ही बांट रहे हैं, आप खुद इस बात को लोगों में भेद खुद पैदा कर रहे हैं। और इसलिए स्पेसिफिक किसी कौम का, किसी बिरादरी का नाम लेकर इस तरीके से यदि आप सीधे सीधे आदेश जारी करते हैं तो उसका मतलब तो तुष्टिकरण ही है।
साफ है कि बिजली सप्लाई को लेकर अब Rajasthan में नया बवाल है। धर्म के आधार पर बिजली सप्लाई पर सवाल है। पूरे विवाद के बीच सत्ताधारी Congress का भी जवाब तैयार है। BJP पर धर्म वाली राजनीति करने वाला वार है। रमजान और नवरात्रि के बीच धर्म वाली पॉलिटिक्स की पावर सप्लाई सिर्फ Rajasthan तक सीमित नहीं है, दिल्ली में भी इस पर नई लड़ाई है। दक्षिणी दिल्ली नगर निगम ने मांस की दुकान बंद करने का आदेश दिया तो इस पर भी सियासत गरमाई है।
ये पाक महीना है, इसमें लोग रमजान भी है, इसमें नवरात्रे भी है, माँ दुर्गा के रूप भी हैं। तो हमने ये फैसला लिया है कि जब हम लहसुन प्याज नहीं खाते तो नवरात्रों के दौरान में दिल्ली के अंदर हमारे साउथ एमसीडी में कोई भी मीट शॉप पे काम नहीं होगा, कोई मीट शॉप नहीं खुलेगी।
मांस की दुकानें बंद करने के आदेश को लेकर हर दल के अपने अपने तर्क हैं। बड़ी बात यह है कि आदेश पर सियासत गर्म है।
मैं साउथ एमसीडी द्वारा इस उठाए गए कदम का पुरजोर स्वागत करता हूं और मैं चाहता हूं कि तीनों नगर निगम इसको लागू करें, पूरे दिल्ली एनसीआर और नहीं पूरा देश इसको लागू करे।
नवरात्रि मेरी है, मैं तय करूं मेरा क्या खाना है, मैं दूसरे के ऊपर नहीं जबरदस्ती कर सकता हूँ। हाँ, मंदिरों के सामने कहीं नजदीक हो तो बोल सकते हैं जरा भाई दूर करो, यहाँ नहीं करो, लेकिन ये नहीं, ये हमारा काम नहीं है। ये कोई धर्म नहीं बताता कि दूसरा क्या खाए।
इस विवाद को Delhi Jal Board के एक फैसले ने और बढ़ा दिया। रमजान में मुस्लिम कर्मचारियों को दो घंटे रियायत के आदेश से सियासत को और भड़का दिया। अब रमजान के महीने में विवादों वाली राजनीति जारी है। कहीं बिजली सप्लाई तो कहीं काम में छूट को लेकर हंगामा भारी है। आज तक ब्यूरो।
अपने आप में बहुत सारे सवालों को जन्म देती ये रिपोर्ट आपने देख ली। इसी पर चर्चा की शुरुआत करते हैं। खास मेहमान जुड़ चुके हैं, उनका परिचय आपसे करवा देते हैं। डॉक्टर संबित पात्रा, राष्ट्रीय प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी के इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। मुकेश शर्मा, Congress पार्टी के प्रवक्ता हमारे साथ जुड़ चुके हैं। लेकिन सबसे पहले संबित पात्रा जी, शुरुआत आपसे ही करते हुए, अगर Rajasthan सरकार की ओर से इस तरह का फैसला लिया गया है, रमजान के मौके पर बिजली नहीं काटी जाएगी मुस्लिम मोहल्लों में, तो BJP को करंट क्यों लग रहा है?
देखिए चित्रा जी, BJP को करंट नहीं लग रहा है, हमें आश्चर्यचकित होता है और मुझे तो आपत्ति है। ये मुस्लिम इलाका क्या होता है? आप बताइए, ये तो हिंदुस्तान है, ये हम सबका इलाका है। मैं कुछ दिनों से अखबारों में भी पढ़ रहा हूं और news में भी देख रहा हूं करौली को लेकर, जब हमारे हिंदू भाई मुस्लिम इलाके से गुजरे तो पत्थरबाजी हुई। वो मुस्लिम इलाके से क्यों गुजरे? जो सैफरन भगवा रैली थी उसे मुसलमान इलाके में नहीं जाना चाहिए।
हम्म
और रमजान के महीने में मुस्लिम इलाकों को एक्स्ट्रा बिजली दी जाएगी, वो जगमगाते रहेंगे। ये हिंदू इलाका, ये मुस्लिम इलाका। फिर बाद में आप ही लोग हमसे सवाल पूछते हैं कि ये पार्टीशन वाले माइंडसेट में हम क्यों डिबेट करते हैं, ये अलगाववादी माइंडसेट के साथ हम क्यों डिबेट करते हैं। यदि हमारे देश में ये विमर्श बन रहा है कि फलाने फलाने इलाके मुस्लिम बाहुल्य इलाके हैं इसलिए ये मुस्लिम इलाके हैं, उनका एक चरित्रीकरण अलग तरीके का होना चाहिए, उसमें हिंदू कम जाने चाहिए, उसमें अगर मीट भी बिकता है तो और अनहाइजीनिक कंडीशन में बिकता है तो चलता है, कोई परेशानी नहीं है, वहां रमजान में पूरी तरह से उजाला होना चाहिए।
हम्म
और वहीं ये हिंदू इलाका है, यहां रमजान के महीने में अगर अंधेरा भी रहेगा तो चलेगा क्योंकि ये रमजान को नहीं मानते हैं। ये पार्थक्यता करना ये किसी सरकार का काम नहीं है, न केंद्र सरकार का काम है न राज्य सरकार की। आप मुझे एक भी ऐसी नीति बताइए जहां केंद्र सरकार ने किसी योजना को इस प्रकार से डिविजिव एटीट्यूड से देखा हो कि हम जो गैस सिलेंडर हैं हम मुसलमानों को ज्यादा देंगे, हिंदुओं को कम देंगे, या हम जो ये इज्जत घर हैं ये हम हिंदुओं के इलाके में ज्यादा बनाएंगे, मुसलमानों के इलाके में कम बनाएंगे।
हम्म हम्म ठीक है।
जब हमने कभी पार्थक्यता नहीं की, ये जो तुष्टिकरण की राजनीति है ये Congress पार्टी आखिरकार क्यों अपना रही?
मुकेश शर्मा जी जवाब दीजिए, और क्या धर्म के आधार पर बांटी जाएगी बिजली?
मुकेश शर्मा जी।
<clears throat> देखिए देखिए चित्रा जी, ये एक सामान्य प्रक्रिया है जिसका तिल का धार नहीं बनाना चाहिए। और बिजली पहली बार ऐसा नहीं हुआ है। अगर रमजान के महीने में बिजली देने के आदेश दिए गए हैं तो होली, दिवाली और जो त्यौहार होते हैं उन पर भी विशेष व्यवस्थाएं होती रही हैं, हर राज्य में होती रही हैं।
हम्म।
Rajasthan में चूंकि हमारी सरकार है और हम सबका ध्यान रखते हैं, यदि हमने किया है तो मैं कोई हमने गुनाह नहीं किया है। सबका, सब लोगों का ध्यान रखना सरकार की चुनी हुई सरकार की जिम्मेदारी है। शायद संबित पात्रा जी की सरकार की जिम्मेदारी कुछ और होगी, हमारी जिम्मेदारी सबके लिए बराबर की है और हम सबका बराबर ध्यान रखते हैं। और अगर रमजान के महीने में कहीं पर रमजान को करने वाले, रोजे रखने वाले लोग ज्यादा हैं, यदि उनको दिक्कत है और उसके लिए कोई आदेश दिया गया है तो इसमें किसी को मिर्चें क्यों लग रही हैं?
हम्म।
लेकिन ये नहीं भूलना चाहिए, हमने ऐसे आदेश दिवाली पर भी दिए हैं, होली पर भी दिए हैं, त्योहारों पर भी दिए हैं, नवरात्रों में मंदिरों पर भी ऐसी व्यवस्था है, सब जगह ऐसी व्यवस्था है।
हम्म।
ये जो लड़ाने का काम है या जो करौली का जिक्र संबित पात्रा जी ने भी किया है, जेपी नड्डा जी गए थे, वो क्या भाषण उन्होंने दिया, मैं उस बहस में नहीं पड़ रहा, लेकिन BJP Rajasthan में इलेक्शन मोड में आ,
हम्म। मुकेश शर्मा जी, नवरात्र भी चल रहे हैं, आपको पता ही होगा, ब्राह्मण नेता हैं आप Congress के, नवरात्र चल रहे हैं, जानकारी तो होगी ना आपको?
आ रहा हूं। चित्रा, अरे मैं, अरे भाई मैं चित्रा जी,
नहीं नहीं, तो नवरात्रि मनाने वाले लोग, एक सेकंड सुनिए ना सर, नवरात्रि मनाने वाले लोग क्या अंधेरे में रहें?
हाँ।
क्या उनको नहीं करनी है मां दुर्गा की पूजा? क्या उनको नहीं अपनी जिंदगी को लेकर आगे बढ़ना है?
मैं जवाब
और त्योहारों के मद्देनजर इस तरह का फैसला पर्टिकुलर आप सबको दीजिए ना बिजली, आप सबको दीजिए।
चित्रा जी, चित्रा जी, आप, चित्रा जी आप भी ब्राह्मण हैं, मैं भी ब्राह्मण हूं, मैं पक्के वाला ब्राह्मण हूं, लेकिन मैं ब्राह्मण के सही मायने क्या है मैं जानता हूं। मैं वैसा ब्राह्मण नहीं हूं जो दूसरे को मार दूं। मैं ब्राह्मण दयालु होता है, ब्राह्मण सबका ध्यान रखता है।
अरे मेन मुद्दे पर आइए ना, मैं आपसे पूछ रही हूँ, नवरात्र चल रहे हैं, त्योहार की जानकारी होगी आपको।
और हाँ हाँ, आपने ब्राह्मण कहा है, आपने मुझे ब्राह्मण नेता, आपने मुझे आपने मुझे ब्राह्मण नेता बताया, इसलिए मैंने कहा है।
हाँ तो मैं मैं आपसे कह रही हूँ ना, त्योहार की जानकारी होगी आपको। हाँ।
दूसरी बात मैं बता दूं आपको, मैं आपको साफ तौर पर कहना चाहता हूं, हम Rajasthan सरकार ने या जो बिजली विभाग ने आदेश दिया है, मैं उससे बिल्कुल नहीं भाग रहा हूं, वो जायज आदेश है। हमने सबका ध्यान रखा है, मंदिरों पर भी ऐसी व्यवस्था है जैसी रमजान के लिए व्यवस्था है, इसको तूल देने की आवश्यकता नहीं है।
हम्म।
जहां तक सवाल करौली का है, करौली के अंदर नड्डा जी ने गए थे Rajasthan में, क्या भाषण उन्होंने दिया आपके रिकॉर्ड पर होगा।
हम्म।
BJP अगर इलेक्शन मोड में Rajasthan में आ रही है तो हम उससे डरते नहीं है।
हम्म।
चुनाव आएगा जब चुनाव की बात करेंगे, आज चुनाव नहीं है। और चुनाव के लिए BJP कृपा करके माहौल खराब ना करे Rajasthan का।
क्या चुनाव के लिए BJP माहौल खराब करने की कोशिश कर रही है संबित पात्रा जी?
Rajasthan बहुत शांति प्रिय Rajasthan है, शांति प्रिय Rajasthan है।
ठीक है,
हाँ।
वो कह रहे हैं शांति प्रिय Rajasthan है, लेकिन वहां का माहौल बिगाड़ने की कोशिश में BJP लगी हुई है। डॉक्टर संबित,
चित्रा जी, वो शांति तो दिख ही रही है। चित्रा जी, बहरहाल मैं आश्चर्यचकित हूं। आप देखिए, ये जो सुविधा की जातिवादी है, अभी तुरंत इन्होंने कहा कि मैं भी ब्राह्मण हूं और आप चित्रा जी आप भी ब्राह्मण हैं और मैं आपसे बड़ा वाला ब्राह्मण हूं, और इनका सबसे बड़ा वाला ब्राह्मण जो कोट के ऊपर जनेऊ पहनता है, जब हिंदुओं के ऊपर करौली में आक्रमण होता है तो वो सबसे बड़ा वाला ब्राह्मण पता नहीं कहां छुपा हुआ है, कोट के ऊपर से जनेऊ उतार कर।
आप बेहतर है कोई निजी, बेहतर है निजी कटाक्ष ना करें संबित जी, बेहतर रहेगा निजी कटाक्ष ना करें, बेहतर रहेगा।
मैं बीच में मैं बीच में नहीं बोलता हूं चित्रा जी, चित्रा जी मैं इनके बीच में बोलता नहीं हूं, ये शांति से जरा सुन ले।
ठीक है, आपकी बारी आएगी मुकेश जी, बोलिएगा, उनको बोल लेने दीजिए। ठीक है, ठीक है, बोलिए बोलिए।
नहीं, ये गलत कटाक्ष कर रहे हैं, जनेऊ वाली जो बात है,
ठीक है, आपकी बारी आएगी तो आप बोल लीजिएगा।
चित्रा
ये जनेऊ वाली बात गलत कटाक्ष कर रहे हैं।
आपकी जब आपकी जब बारी आएगी तब बोल लीजिएगा मुकेश शर्मा जी, एक बार उनकी बात हो जाए।
चित्रा जी इनको, चित्रा जी इस प्रकार की अभद्रता नहीं, अभद्रता नहीं, ये हेडमास्टर की तरह चिल्लाना बंद करें।
ठीक है,
चित्रा जी नंबर एक, निजी कटाक्ष, निजी कटाक्ष क्या होता है?
तो मैं आपसे ट्यूशन लेने नहीं आया हूं, आप मेरे हेडमास्टर नहीं है, ध्यान रखिएगा।
चित्रा जी आप ही के शो में एक पार्ट नहीं, नहीं पार्ट, चित्रा जी प्लीज अभद्रता बंद करवाएं।
अरे एक एक करके बोले मुकेश शर्मा जी, आपकी बारी आएगी तब आप बोल लीजिएगा। दोनों
चित्रा जी
आप
लोग साथ में बोलेंगे
ये
अभद्रता आप कर रहे हैं,
समझ में नहीं आएगा।
अभद्रता रस्सी
मुकेश जी
आप थोड़ा
जल गई, इनका
दोनों लोग बोलेंगे
भाषा का, भाषा का
बल नहीं गया,
समझ में नहीं आएगा,
संयम में रहे, भाषा संयम
ये रस्सी
प्लीज एक एक करके,
में रखें।
जल गई। Congress
एक एक करके,
मुझे आपकी
पार्टी पांच सीट में
एक एक
भाषा बोलनी आती है,
सिमट कर रह गई, फिर
करके मुकेश शर्मा जी
मुझे
भी इनका बल नहीं
please,
आपकी भाषा, अरे रंगा बिल्ला की पार्टी के लोग मुझसे क्या
गया है। आप देखिए इतना अहंकार है
Mukesh Sharma ji please, Mukesh
बात करेंगे?
इन लोगों में भरा हुआ।
Sharma ji please,
रंगा बिल्ला, रंगा बिल्ला की पार्टी के लोग क्या बात करेंगे मुझसे?
Mukesh Sharma ji ये तरीका ठीक नहीं है। देखिए अगर आप बार बार उनके बीच में बोलेंगे तो मुझे मजबूरन आपका ऑडियो डाउन कराना पड़ेगा।
इनका तरीका ठीक है, एक कोर्ट के ऊपर से जनेऊ की बात करें
प्लीज सर, ये बिल्कुल तरीका ठीक नहीं है। गीता भट्ट भी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, राजनीतिक विश्लेषक, उनके पास मैं जाऊंगी। लेकिन मुकेश जी मुझे उम्मीद है पूरी कि आप डिबेट की मर्यादा का सम्मान करेंगे और थोड़ी देर चुप रहेंगे।
नहीं, इन्होंने सही भाषा का इस्तेमाल किया है
आप डॉक्टर संबित को सुन लीजिए, उसके बाद आप बोलिएगा मुकेश शर्मा जी, प्लीज। संबित जी।
देखिए ये हमारे पार्टी को रंगा बिरला की पार्टी कहेंगे, ये गाली भी देंगे, मैं समझ सकता हूं इनकी मानसिकता और इनके फ्रस्ट्रेशन को, मैं इन्हें क्षमा करता हूं और मैं आशा करता हूं ये शांति से मुझे सुनेंगे। देखिए मुझे तो आश्चर्य इस बात का हो रहा है, आप सोच के देखिए जरा, निजी टिप्पणी, निजी टिप्पणी क्या होती है? इन्होंने एक देश के बड़े चैनल में कहा कि मैं ब्राह्मण हूं और आप एंकर साहिबा आप ब्राह्मण हैं और मैं बड़ा ब्राह्मण हूं, मतलब मेरा घराना जो ब्राह्मण का है वो बड़ा ब्राह्मण है। और फिर इन्हीं की पार्टी ब्राह्मणिकल पैट्रियार्की पे इतनी बड़ी बड़ी भाषण करती है।
नहीं कहा मैंने।
ब्राह्मणों के कारण, ब्राह्मणों के कारण किस प्रकार के अत्याचार होते हैं, इन्हीं की पार्टी जाके बाकी राज्यों में ये विषय पे प्रचार करती है। और कोर्ट के ऊपर जनेऊ पहन के अपने आप को ब्राह्मण कहना ये निजी टिप्पणी नहीं है। ये राहुल गांधी ने स्वयं कहा था कि मैं सबसे बड़ा ब्राह्मण हूं, मैं सबसे बड़ा हिंदू हूं। ये इस प्रकार की तुष्टिकरण के कारण आज Congress की ये हालत है। देखिए चित्रा जी, Rajasthan में इन्होंने कहा रमजान में जो मुसलमान इलाके हैं उस पर हम बिजली से जगमगाएंगे, कोई आपत्ति नहीं है। नवरात्र भी चल रहे हैं, कभी इन, इनकी हिम्मत है ये कह दे कि हिंदू इलाके इनके मुंह से निकलेगा नहीं। उस समय ये सारे लोग सेक्युलर बन जाएंगे, क्योंकि मैंने तो कभी किसी Congress के नेता के मुंह से ये नहीं सुना है कि हिंदू इलाके, आपने कभी सुना है क्या हिंदू इलाके? मुस्लिम इलाके इनके डिक्शनरी में है, मगर हिंदू इलाके इनके डिक्शनरी में नहीं है, क्योंकि ये तुष्टि और ये जो हिंदुस्तान के विभाजन के पीछे इसी प्रकार के, इसी प्रकार की वोकैबुलरी थी, मुस्लिम इलाके।
ये, ये क्या संबित जी आप बात कर रहे हैं, हिंदुस्तान का विभाजन कहां से आ गया बीच में?
इन्होंने कहा कि ये बहुत सामान्य सी बात है, इसमें इतना ये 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 इनको जरा शांत कर दीजिए, फ्रस्ट्रेटेड हैं।
वो कह रहे हैं कि हिंदू इलाके का जिक्र क्यों नहीं आता है मुकेश शर्मा जी? मुस्लिम तुष्टिकरण का काम करती है Congress पार्टी।
हाँ, मैं बोल रहा हूँ,
एक बार उनकी बात पूरी हो जाए उसके बाद आप इसका जवाब दे दीजिएगा। एक बार तो उनकी बात पूरी हो जाए।
मैं, मैं, मैं पूरा, मैं पूरा, मैं पूरा विषय रख लूं, आपने हमारे अध्यक्ष जी के विषय में भी कहा है, मैं ये सारे विषय रख लूं फिर आप बोलिएगा। आपने कहा करौली में जो हुआ नड्डा जी, नड्डा जी के भाषण के कारण हुआ, नड्डा जी के भाषण के कारण हुआ। अरे एक मुस्लिम इलाके, कोट अनकोट, अखबारों में छपा, आप लोगों ने कहा कि मुस्लिम इलाके में भगवा रैली हो गई, और आप जानते हैं कौन इसके लिए जिम्मेदार है? आपका काउंसलर, Congress पार्टी का काउंसलर मकलूब, मतलूब अहमद, आपने एफआईआर दर्ज किया है। आपकी सरकार ने मतलूब अहमद के खिलाफ एफआईआर दर्ज किया है और मतलूब अहमद अभी भागा भागा फिर रहा है, वो एब्सकॉन्डिंग है। तो ये नड्डा जी का नाम आप लेने से पहले सौ बार सोचिए और इस प्रकार के चेहरे मत बनाइए, भयावह चेहरे। मतलूब अहमद आपका काउंसलर है, मस्जिद के ऊपर से और अपने जिम के ऊपर से इसने पहले से ही मास्क पहन करके, पहले से घरों के ऊपर पत्थर कौन रखता है, पेट्रोल बम कौन रखता है।
छोड़िए आप,
जब वहां से रैली शांतिप्रिय तरीके से रैली गुजर रही थी तो पहले से मास्क पहने लोग वहां खड़े थे और वहां पत्थर की शिलाएं फेंक रहे थे, जिसको पट्टियां कहते हैं Rajasthan में, पत्थर की पट्टियां। और तमाम न्यूज चैनल्स ने जाकर के उन छतों का मुआयना किया है, उन छतों के ऊपर टनों टन पट्टियां रखी हुई थी पहले से, पहले से ही आपने तैयारी कर रखी थी, पेट्रोल बम पहले से ही रख रखे थे। मैं आपको बता दूं, ये Congress के प्रवक्ता यहां मौजूद है और चित्रा जी बहुत ही जिम्मेदारी के साथ बता रहा हूं, मुझे क्षमा करिएगा, इस प्रकार के लोगों के कारण ही जो लोग अपने बेनिफिट के कारण हिंदुओं का हनन करते हैं, ऐसे लोगों के कारण ही देश का विभाजन एक बार नहीं सैकड़ों बार इस विराट राष्ट्र का विभाजन हुआ है। कहां तो अंकोर मठ से लेके पूरी जगह हम फैले हुए थे, कहां सिमट सिमट कर आज रह गए।
जवाब दीजिए मुकेश शर्मा जी इस पर। वो बार बार इस बात पर जोर दे रहे हैं कि मुस्लिम बाहुल्य इलाके, मुस्लिम इलाके, हिंदू इलाकों का जिक्र आखिर क्यों नहीं किया जाता है आपकी सरकार की ओर से?
ऐसे लोगों के कारण जो अपने फायदे के लिए हिंदुओं को बेचने का काम करते हैं।
उनके त्योहारों का जिक्र क्यों नहीं किया जाता है? और मैं तो नवरात्र को लेकर सवाल पूछ रही हूं, मतलब नवरात्र में अभी जो लोग नौ दिनों का व्रत कर रहे हैं वो आराम से अंधेरे में रहें, उनके सुध लेने की जरूरत नहीं है।
मैं बोलूं चित्रा जी?
जी बिल्कुल मुकेश जी बोलिए, आप ही से ये सवाल है।
हाँ, मेरे से सवाल संबित ने भी जी ने भी किया, उसका भी जवाब दूंगा। मेरा ये कहना है, पहली बात तो मैंने ये नहीं कहा कि मैं आपसे बड़ा ब्राह्मण हूं, संबित जी गलत इंटरप्रेट मत कीजिए। दूसरी बात, चित्रा जी ने मुझे ब्राह्मण कहा, मैंने ब्राह्मण का सवाल नहीं उठाया। मैं ये बड़े साफ तौर पर मैंने पहले कहा था, मैं फिर दोहराना चाहता हूं, हमारे लिए मंदिर हो, मस्जिद हो, गुरुद्वारा हो, चर्च हो, हमारे लिए सब आस्था की जगह है और हम सबका बराबर सम्मान करते हैं।
कहां बराबर का सम्मान कर रहे हैं सर मुकेश शर्मा जी?
अगर अरे आ रहा हूं ना मैं, अब आप, आप देखिए, मैं, आप मुझे कहती है मैं बीच में ना बोलूं, आप हमें सुनना नहीं चाहते, हमारे पक्ष को नहीं सुनना चाहते, मैं बैठ जाता हूं, चुप हो जाता हूं।
लोगों के जेहन में है ना ये सवाल। अरे मैं मैं तो सवाल पूछूँगी ना, मुझे तो नहीं रोकिएगा ना आप। ठीक, नहीं आप बोल, मुकेश शर्मा जी मैं तो सवाल पूछूँगी ना आपसे, इसीलिए तो बुलाया है आपको जवाब देने के लिए।
आप वो देश के,
अब मुझे भी सवाल पूछने से आप मना कर देंगे तो यहाँ पर रैली थोड़ी ना चल रही है भाषणबाजी के लिए।
उन्होंने देश के, उन्होंने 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 देश के विभाजन का आरोप लगाया है हमारे पे। देश का विभाजन सारा देश जानता है, भारतीय जनता पार्टी कर रही है, और आप जिस नाम पर करते हैं वो सब देश जानता है, कोई छिपा हुआ किसी से नहीं है। चुनाव में हार जीत एक अलग विषय है, BJP की नीति सब जानते हैं। मैं ये कहना चाहता हूं, हमारे लिए सब बराबर है। हम होली दिवाली पर, त्योहारों पर ऐसी व्यवस्थाएं करते रहे हैं, इसमें कोई हमने गुनाह नहीं किया।
हम्म
जहां तक आपने पार्षद का नाम लिया है, जो गुनाह करेगा एक Congress की सरकार में हो सकता है, हम कभी गुनाहगार को बख्शते नहीं है।
हम्म
ये आपकी सरकारों में होता है, शक्ल देखकर टीका करने का काम हमारी सरकारों में नहीं होता है। और आपने जो राहुल जी के बारे में टिप्पणी की है, मुझे उस पर सख्त इतराज है। हिंदू का सर्टिफिकेट लेने के लिए BJP के प्रमाण की जरूरत नहीं है। कोई BJP हिंदू का सर्टिफिकेट बांटने की यूनिवर्सिटी नहीं है। ये गलतफहमी आप दिमाग से निकालिए।
ठीक है,
ये हाँ, ये ये सर्टिफिकेट बांटना बंद करिए आप, और ना मुझे आपके सर्टिफिकेट की जरूरत है।
ठीक है।
मैं, मैं, मैं साफ तौर पर कहता हूं, Congress पार्टी के लिए सब बराबर है और सबके लिए सबका सम्मान करते हैं।
आचार्य प्रमोद कृष्णम जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनके साथ मैं चर्चा में आगे बढ़ूँगी, लेकिन संबित पात्रा आपकी बात पर मुस्कुरा रहे हैं। हाँ सर, सबका सम्मान करते हैं तो वो दिखना भी तो चाहिए ना, वही मैं सवाल पूछ रही थी, लेकिन ये जुबान से जितना सबका सम्मान निकल रहा है, सर सर्टिफिकेट की बात नहीं है ना, मैं तो आपसे बार बार सवाल पूछ रही हूँ, त्योहार तो उन लोगों के लिए भी है ना जो नौ दिनों के व्रत में है।
अरे भाई, कोई सर्टिफिकेट लेना है हमें आपसे? आपको Rajasthan में किसी ने कहा है कि नवरात्रों पर मंदिरों में बिजली नहीं है?
सर अभी कोई आदेश तो ऐसा मैंने देखा नहीं, मैंने आदेश तो ऐसा कोई देखा नहीं, मंदिरों और मस्जिदों की बात नहीं हो रही है, मंदिर मस्जिद की बात नहीं हो रही है, रमजान में मुस्लिम बाहुल्य इलाके और हिंदू बाहुल्य इलाके, इसको लेकर यहाँ पर चर्चा हो रही है।
नवरात्रों पर मंदिरों में बिजली है, मन, मंदिरों में पूरी आदेश की व्यवस्था जरूरत ही नहीं है। ये सबसे प्रक्रिया है चित्रा जी, सवैत प्रक्रिया है चित्रा जी, ये एक प्रक्रिया है।
मुकेश शर्मा जी, यहाँ पर इस बात को लेकर चर्चा हो रही है। अगर समानता रखिए तो सब में रखिए, प्रक्रिया है तो बांटने की फिर क्या सोचेगा दूसरा वर्ग?
बिल्कुल मंदिर में आपको किसी ने कहा है Rajasthan के मंदिर में बिजली नहीं है?
फिर मंदिर की क्यों बात हो रही है यहाँ पर?
आपको किसी ने शिकायत की है?
हिंदू बाहुल्य इलाके में क्या इस तरह को कोई आदेश है कि नवरात्रों में वहां पर बिजली नहीं काटी जाए?
आपको किसी ने शिकायत की है? आपको किसी ने शिकायत की है हिंदी बाहुल क्षेत्र में बिजली नहीं है?
मुकेश शर्मा जी, मुकेश शर्मा जी, यहाँ पर मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र की बात हो रही है, मस्जिद में बिजली देने की बात नहीं हो रही है।
चित्रा जी, कोई बताओ इलाके का नाम बताओ, हम कराते हैं ठीक।
हिंदू बाहुल्य में, एक सेकेंड सर, आप बोलिए ना, आप बताइए कि नवरात्रों में नौ दिन तक नहीं जाएगी बिजली, इस तरह के आदेश कहां दिए गए हैं?
आ, आप आप मुझे उस जिले का नाम बताइए जहां नवरात्रों में बिजली जा रही है, मैं ठीक करवाऊंगा। बताइए आप नाम,
सर ठीक करें, Rajasthan में आपकी सरकार है, ये काम भी मीडिया ही बताता फिरेगा, तो आपको वहां की जनता ने क्यों चुना है?
आप बताइए ना कौन सा जिला है, आप बता दो, संबित पात्रा बता दे, कोई बता दे कौन सा जिला है।
ठीक है, संबित जी आप क्यों मुस्कुरा रहे हैं? प्रमोद कृष्णम जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। आचार्य जी मैं आपके पास आऊंगी, लेकिन संबित पात्रा, उनकी बात पे आपको किस बात पर हंसी आ रही है?
देखिए चित्रा जी, मैं इसलिए मुस्कुरा रहा हूं, मुकेश जी मेरे सीनियर हैं, अनुभव में भी सीनियर हैं, राजनीति में उम्र में भी सीनियर हैं, मगर आज फ्रस्ट्रेशन और इनकी बदहाली देखकर Congress पार्टी के नेताओं का क्या हाल हो गया है, क्या-क्या डिफेंड करना पड़ रहा है, इसलिए मैं मंद मंद मुस्कुरा रहा हूं।
यार फ्रस्ट्रेशन तो आपको है।
कोई यार नहीं, कोई बात नहीं भैया जी, आप गुस्साइए मत, शांति से सुन लीजिए मेरी बात, आप बड़े हैं मेरे से, कम से कम छोटे भाई की बात शांति से सुन लीजिए।
अरे मैं तो शांति से कह रहा हूं यार,
नहीं, देखिए आप शांति से सुन लीजिए, मन ही मन में बोलिए, बोलिए मत माइक पे, अभी सुन लीजिए। देखिए मुझे तो आश्चर्य इस बात का होता है, बार बार एक शब्द का इन्होंने इस्तेमाल किया, मुझे सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं है, सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं है। चित्रा जी, इस लोकतंत्र में सबसे बड़ा सर्टिफिकेट कोई देता है तो जनता जनार्दन देती है। Congress पार्टी का वर्चस्व कितना बड़ा था आप सोच के देखिए, कैसा वर्चस्व। यही मुकेश जी जो आज आपके चैनल पे बैठे हैं, न जाने कितने बड़े नेता थे, कितने बार के ये विधायक थे। आज इन्हीं की गलत तुष्टिकरण की नीतियों के कारण Congress पार्टी का क्या हनन, क्या हनन हुआ है, क्या ह्रास हुआ है, आप सोच के देखिए।
वो आज भी हूं मैं,
फिर भी, फिर भी इनके व्यवहारों को देखिए, फिर भी इनकी नासमझी को देखिए।
हम तो आज भी हैं यार, छोड़ो।
नहीं, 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 आप मुकेश जी, कोई भी व्यक्ति, कोई भी मनुष्य हमेशा नहीं रहता है। मुकेश जी, ये अहंकार का विषय नहीं है, ये चिंतन का विषय है।
हाँ, आप भी चुनाव हार कर आए हैं।
आपकी तुष्टिकरण की राजनीति को, भाई साहब मैं तो कुछ भी नहीं हूं, मैं तो धूल हूं, धूल, मेरी क्या औकात है, मगर सुन तो लीजिए, नाचीज की बात भी सुन लीजिए।
हाँ हाँ,
मैं इतना बोल रहा हूं मुकेश जी, आप लोग, आपने अभी आपने आपको ब्राह्मण कहा, मैं नहीं कह रहा हूं ब्राह्मण कहना नहीं कहना उचित अनुचित है, उसके बावजूद आप इत, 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 इस तरह हिंदुओं के ऊपर आक्रमण करते हैं। मुसलमान बाहुल्य क्षेत्र, ये कोई सामान्य बात नहीं है।
क्या? अरे भाई आप जिले का नाम बताओ, हिंदू बाहुल्य जिले का नाम बताओ जहां बिजली नहीं है।
देखिए ये हमारे लिए कॉमन बात हो गई है कि ये मुस्लिम डोमिनेटेड। मुकेश भाई ए, एक बार, मुकेश भाई एक सेकंड, ए, ए, एक सेकंड सुन लीजिए, एक, एक सेकंड सुन लीजिए।
कोई जिला है आपके पास?
अगर मुकेश जी सब, सब इलाके में बिजली बराबर की आ रही थी, आपको लगता है, मैं मेरी बात सुन तो लीजिए, अगर आपको लगता है कोई ऐसा जिला नहीं है जहां बिजली की कटौती नहीं होती, हर जिले में, हर जिले में बिजली आती थी, तो ऐसा सर्कुलर क्यों निकालना पड़ा कि मुसलमान भाइयों को अंधेरे ने, आपको ये सर्कुलर क्यों निकालना पड़ा कि मुसलमान
किसी जिले का नाम बता दो आप। आप, आप जिले का नाम बताओ, आप जिले का नाम बताओ, जिले का नाम नहीं है आपके पास।
अब मुकेश शर्मा जी, इस तरह की बातें तो आप मत बोलिए ना, वरना सर्कुलर क्यों निकलता?
भाइयों को अंधेरे में नहीं रहना पड़ेगा? अरे आप पहले बताओ, आपने मुसलमानों के लिए ये,
ये तो सवाल है ना जो संबित पात्रा पूछ रहे
आपके पास
आपको ये सर,
हैं, ये तो
किसी हिंदू बाहुल्य
आप ये
महत्वपूर्ण सवाल है।
जिले का नाम है?
सर्कुलर क्यों निक, आप ये सर्कुलर, आप ये सर,
लेकिन ठीक है, अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हुए बाकी मेहमानों को भी लेकर आती
है तो बताओ आप।
आप ये, आप ये सर्कुलर क्यों निकाल रहे थे?
हूं। संबित जी, आप अपनी बात पूरी कीजिएगा। हाँ, ये सवाल महत्वपूर्ण है कि ये सर्कुलर क्यों निकाला गया और बाद में
इसमें,
कैसे पूरी
उसके कुछ शब्दों में
इसमें
करूं, ये नॉन
तब्दीली भी
गलत क्या है?
स्टॉप
इसमें गलत
की गई है।
बोलते हैं।
क्या है?
मुकेश शर्मा जी, तब क्यों नहीं गलत है? क्यों नहीं गलत है?
क्यों?
क्या मुस्लिम बाहुल्य इलाके में बिजली रहेगी और हिंदू बाहुल्य इलाके में बिजली नहीं रहेगी?
अरे हिंदुओं, हिंदू बाहुल्य इलाकों में बिजली आ रही है, क्या गलत है?
मुकेश शर्मा जी, गलत बयानी मत कीजिए, यहां पर गलत बयानी बिल्कुल मत कीजिए। आचार्य प्रमोद कृष्णम जी, सीधे आपके पास आते हुए, क्या त्योहारों को राजनीतिक हथियार बनाने की कोशिश की जा रही है?
बिल्कुल मैं कह रहा हूं सही है वो ऑर्डर।
क्योंकि Rajasthan से अगर मैं थोड़ा दिल्ली, दिल्ली लौटूं तो यहां पर दक्षिणी दिल्ली में मेयर साहब की ओर से ऐलान किया गया है कि वहां पर जो मांस की दुकानें हैं वो बैन रहेंगी, क्योंकि कई जगहों पर तो नवरात्रि के दौरान लहसुन प्याज तक का इस्तेमाल नहीं होता है।
और जो लोग व्रती होते हैं उनको दिक्कत होती है, तो इसीलिए बैन करने की और उस पर रोक लगाने की मांग कर दी गई है। क्या त्योहारों को राजनीतिक हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है?
और देखिए चित्रा जी, जब धर्म के नाम पर ये इस तरह की बहस होती है और इस तरह का विवाद उत्पन्न होता है तो उसका फायदा ज़्यादातर भारतीय जनता पार्टी को मिलता है, ऐसा देखने में आता है और ऐसा प्रमाणित भी है। डॉक्टर संबित पात्रा जी जो बात कह रहे हैं वो बड़े टारगेटेड होकर के कह रहे हैं कि जो Rajasthan सरकार का फैसला है और जो दिल्ली सरकार का फैसला है, मैं दिल्ली सरकार के या दिल्ली के मेयर के इस फैसले से वो कह रहे हैं कि नवरात्र के अंदर मीट की दुकानें बंद हो जाएंगी या बंद कर देनी चाहिए, तो मैं तो कहना चाहता हूं कि मीट की दुकानें परमानेंट बंद कर दिया जाए।
हम्म।
कोई जरूरी थोड़ी है मांसाहार होना, शाकाहारी होना चाहिए। और संबित पात्रा जी की सरकार है, यूनियन टेरिटरी के रूप में एक तरह से दिल्ली रही है, तो आठ साल से तो देश में इनकी सरकार है, तो मैं तो इनकी पार्टी के मेयर से भी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं और संबित पात्रा जी से भी करना चाहता हूं, पूरे देश में मीट, अंडा, मांस, मछली ये सब बंद होना चाहिए। मेरी मांग है आज आपके चैनल से, राष्ट्रीय चैनल से और देश के सबसे बड़े चैनल से और देश की सबसे बड़ी एंकर chitra tripathi की उपस्थिति में ईश्वर को साक्षी रख के मेरा, मेरी प्रार्थना है आदरणीय संबित पात्रा से कि पूरे देश में मांस, मच्छी, अंडा है ना, सब बंद होना चाहिए। आप मेरी मांग पे जरूर उदारता से विचार करें। दूसरी बात, जहां तक Rajasthan का सवाल है, Rajasthan में Congress की सरकार है और Rajasthan की सरकार का जो फैसला, मैं ऐसा नहीं मानता कि वहां की सरकार को भेदभाव करती हो, लेकिन पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, राजनीतिक दृष्टिकोण से इस तरह के तमाम विवादों का फायदा BJP को मिलता है और Congress के नेता और Congress की सरकारें अक्सर ये काम करती हैं जिससे Congress पार्टी को राजनीतिक फायदा नहीं मिलता है, नुकसान होता है। अगर उन्हें रमजान के लिए ये आदेश जारी करना था तो बिल्कुल मैं आपसे सहमत हूं कि उन्हें नवरात्र के लिए भी जारी करना था।
हम्म।
कोई भी सरकार किसी एक जाति की, किसी एक धर्म का पक्ष नहीं ले सकती है, किसी एक धर्म विशेष की तरफदारी नहीं कर सकती है, ना किसी एक, एक किसी धर्म विशेष का विरोध कर सकती है।
बिल्कुल।
सरकार सबकी होती है। इस तरह की बात करना मुझे लगता है कि सरकार का ये एक भूल से कहो या जान करके कहो गलत फैसला है। लेकिन एक अंत में मैं डॉक्टर संबित पात्रा से ये कहना चाहता हूं कि इलेक्शन में हिंदू मुसलमान, स्कूल में हिंदू मुसलमान, कॉलेज में हिंदू मुसलमान, भाषण में हिंदू मुसलमान, बहस में हिंदू मुसलमान, भाई कब तक हिंदू मुसलमान करेंगे, कब तक करेंगे? सत्ता के लिए आपने जो जो किया है, मैं मानता हूं कि हिंदू मुसलमान करने से आपको सत्ता मिलती है, लेकिन ऐसी सत्ता किस काम की डॉक्टर संबित पात्रा? हिंदू मुसलमान की बात करते हो चौबीस घंटे, कभी हिंदुस्तान की बात भी करो, कभी इंसान की बात भी करो।
ये जो सियासत हो रही है चित्रा जी, मैं बड़े पीड़ित होकर के कह रहा हूं कि ये ऐसे बीज बोए जा रहे हैं जो काटने मुश्किल हैं।
आ रही हूं संबित जी। हम्म,
डॉक्टर संबित पात्रा, ये काटने मुश्किल हैं। अगर आपको लगता है कि मेरी बात खराब है, मेरी बात बुरी है, तो आप मेरा विरोध कर सकते हैं, लेकिन मैं बड़े साफ मन से कहना चाहता हूं कि सरकार Congress की हो।
क्या नफरत के बीज बोने का काम कर रही है BJP जो आरोप लगा रहे हैं प्रमोद कृष्णम जी? ठीक है सर, आपने महत्वपूर्ण सवाल उठाए हैं, उस पर मैं जवाब ले लेती हूँ। गीता भट्ट जी, उसके बाद मैं फौरन आपके पास आऊंगी।
आ, अब मैं
डॉक्टर संबित जी,
बड़े शांति से सुना, मैंने शांति से ही जवाब देता हूं। पहली बात है कि आचार्य प्रमोद कृष्णम जी ने स्वयं कहा कि ऐसे मुद्दे उठाने से, कैसे मुद्दे, करौली में जो हिंसा हुआ उस मुद्दे को हमने देश के सामने रखा, लाउड स्पीकर वाला विषय कुछ लोगों ने उठाया, अभी मीट के दुकान के विषय में बात हो रही थी। ऐसे मुद्दे उठाने से भारतीय जनता पार्टी को लाभ होता है, फायदा होता है। कभी सोचा चित्रा जी, वैसे फायदा शब्द का मैं इस्तेमाल नहीं करूंगा, ये जो फायदा कहा गया वो क्यों होता है, अगर होता है तो? देखिए, कोई फायदा BJP नहीं कर देती है, जनता जनार्दन ही सब कुछ है। अगर जनता वोट करती है, क्यों करती है? क्योंकि 75 वर्षों तक इस देश में जिस प्रकार की तुष्टिकरण की राजनीति रही, हिंदुओं को और एक बहुत बड़े वर्ग को लगा कि एकमात्र ऐसा देश है जहां माइनॉरिटी की तो आवाज है, हमारे विषय में कोई चिंता नहीं करता। हर कोई इफ्तार पार्टी तो मनाना चाहता है, नवरात्र की आरती करने से हर कोई कतराता है, या टीका तिलक लगाते हुए दिखने से हर कोई कतराता है, क्योंकि उसको लगता है ये टीका तिलक लगाना ये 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 एक अच्छी बात नहीं है, ये कोई सेकुलरिज्म नहीं है, ये नॉन सेकुलरिज्म है।
कृष्णम साहब तो लगा के बैठे हुए हैं, आचार्य भी हैं, हाँ, उनके उस सवाल का भी जवाब दीजिए ना संबित पात्रा जी।
मगर टोपी पहनते हुए दिखना और इफ,
उन्होंने कहा है कि सब पर मांस, मछली, अंडे सब पर बैन कर दीजिए।
नहीं, नहीं, आज मैं आचार्य जी के मैं मैं
और, और जल्दी से मैं एक आंकड़ा दे देती हूं, उसके बाद संबित पात्रा जी इस सवाल का आप जवाब दीजिएगा।
नहीं
आप हिंदुस्तान में 70% से ज्यादा लोग नॉन वेजिटेरियन फूड का इस्तेमाल करते हैं। राजधानी दिल्ली, अगर टोटलिटी में बात करूं, हालांकि दक्षिणी दिल्ली को लेकर यह फैसला है, तिरसठ दशमलव दो फीसदी लोग खाते हैं। उत्तर प्रदेश में पचपन फीसदी, असम में अठहत्तर फीसदी, rajasthan में, अब rajasthan में भी बड़ी तादाद है, गुजरात में भी बड़ी तादाद है। तो वो कह रहे हैं देश भर में बैन कर दीजिए, क्या दिक्कत है फिर? उनकी मांग पर विचार करेगी क्या सरकार?
नहीं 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 चित्रा जी, बिल्कुल नहीं। चित्रा जी, मैं एक यंग पॉलिटिशियन हूं, ये सब चीजें कौन क्या खाएगा ये हम कंट्रोल नहीं करना चाहते हैं, कतई कंट्रोल करेंगे भी नहीं।
हम्म
बिल्कुल जिसको जो खाने का मन है वो वो खाए, स्वागत है, इस देश का ये संविधान है। किंतु देश में भी जैसे हम सम्मान करते हैं दूसरे धर्मों का, मस्जिद के सामने जिस प्रकार के हमें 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 सम्मान करना चाहिए, वो भाव हमेशा हिंदुस्तान में रहता है। ठीक उसी प्रकार वहां कभी भी हम उस प्रकार का मांस नहीं बेचते हैं या उस प्रकार का कोई भी काम कोई नहीं करता है या वो अलाउड भी नहीं होता है जो दूसरे एक संप्रदाय के लोगों को ठेस पहुंचाता हो। ये भावना सबका सबके प्रति रहना चाहिए।
और कोई नहीं कह रहा है कि आपको जो मन वो ना खाइए। जब पूजा पाठ हो रहे हो, नवरात्र का एक मौसम हो, तो मंदिर के आसपास का इलाका हो गया जहां पे सेंसिटिविटी होती है खुले में। वैसे भी आप देखिए मीट मछली ऐसी चीजें हैं जो मीट की दुकानें होती हैं, खुले में टांगना ये तो खुद भी कहा गया है कि एक तरह से स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। हाइजीनिक मेथड अपनाना चाहिए और ग्रेजुअली, किसी को फोर्स नहीं करना चाहिए, ग्रेजुअली हाइजीनिक मेथड की तरफ जाना चाहिए।
अरे लेकिन आपके मेयर साहब ने तो ऐसा नहीं कहा ना संबित पात्रा जी, वो वो क्या कह रहे हैं आप सुन लीजिए।
मैं इसमें बिल्कुल सहमत।
उन्होंने कहा है नवरात्रि के अवसर पर निन्यानवे फीसदी घरों में लहसुन प्याज तक का इस्तेमाल नहीं होता है, इसीलिए हमने फैसला किया है कि कोई मांस की दुकान, कोई मांस की दुकान नहीं खुलेगी।
उन्होंने
तो लहसुन प्याज भी फिर बैन कर दीजिए, मांस भी बैन कर दीजिए। अब कौन क्या खाएगा ये भी क्या आप लोग ही निर्धारित करेंगे?
नहीं नहीं चित्रा जी, आठ वर्षों से हम सरकार में हैं। आप बताइए चित्रा जी, आपके प्लेट से हमने कब क्या छीन लिया? यहाँ आचार्य प्रमोद कृष्णन जी बैठे हैं, उनके प्लेट से हमने क्या कब छीन लिया? बल्कि हमने उनके प्लेट में दिया ही है, कभी छीना नहीं है। पूरे हिंदुस्तान में कोई बता दे किसके प्लेट से मोदी जी की सरकार ने कुछ छीना हो तो बिल्कुल छीना नहीं है, कभी कोई छीनेंगे भी नहीं। मगर ये बहुत बड़े विषय हैं, सबके धर्मों के प्रति सम्मान। आप देखिए लाउडस्पीकर पे आजान हो सकता है, मगर अगर लाउडस्पीकर पे हनुमान चालीसा गा दो तो वो गिरफ्तार हो जाएगा। ये ये दोहरा मापदंड आखिर आप क्या, ये जो एक विभाजन हुआ था हिंदुस्तान का वो क्यों हुआ था? इन्हीं कारणों से हुआ था। उस समय कोई BJP सत्ता में नहीं थी। मानसिकता, ये जो मानसिकता है कि हम दूसरे नहीं, इसी के कारण विभाजन हुआ था। इस देश में और किसी भी देश में यदि हम इतिहास से कुछ नहीं सीखेंगे तो we are destined to commit the same errors again. हम कभी भी इस देश को बांटना नहीं चाहते हैं। सबका साथ, सबका विश्वास, सबका विकास, सबका प्रयास। इसलिए सभी धर्म एक दूसरे के प्रति सम्मान के साथ।
वो महाराष्ट्र का उदाहरण दे रहे हैं प्रमोद कृष्णन जी।
कोई भी इलाका हिंदू इलाका नहीं, कोई भी इलाका मुस्लिम इलाका नहीं, हर इलाका इस देश का।
ठीक है, अजान को लेकर कि लाउड स्पीकर पर, अब लाउड स्पीकर को लेकर चूंकि सबसे ज्यादा चर्चा तो महाराष्ट्र में ही चल रही है मौजूदा वक्त में, तो आचार्य प्रमोद कृष्णन जी वो कह रहे हैं कि अगर हनुमान चालीसा चलने लगे तो दिक्कत हो जाती है Congress पार्टी को, और अजान चले तो उसको रास आता है।
किसका उदाहरण दे रहे हैं?
ये
और देखिए, हनुमान चालीसा से किसी Congress पार्टी के नेता को दिक्कत हो सकती है, ये एक बड़ी बेहुदा और मजाक की बात है, ये ये ठीक नहीं है। Congress पार्टी ने इस देश की सेवाएं की हैं, साठ साल से के करीब इस देश को संचालित किया है। Congress पार्टी ने इस राष्ट्र का निर्माण किया है। जहां तक संबित पात्रा जी कह रहे थे हमने क्या छीन लिया, अरे अभी गोवा में तो पिछली बार Congress की सरकार बनने जा रही थी, आपने छीन ली। मध्य प्रदेश में सरकार बन गई थी, आपने छीन ली। और Congress पार्टी से इतनी प्रॉब्लम है, हमारी पूरे देश में दो जगह सरकारें हैं Congress पार्टी की, और Congress पार्टी की दो सरकारें, ये भी आपको चुभ रही हैं, तो भाई इन्हें भी छीन लो। आखिर आप इस देश का फिक्र तो करो।
सरकारें अपनी बना लो, सारे राज्य आप ले लो, देश आपके साथ में है आठ साल, लेकिन मेरे सवालों का जवाब दे दो कि ये देश जो है ये क्या केवल एक भारतीय जनता पार्टी का है या ये केवल एक Congress पार्टी का है? इस देश के जितने लोग हैं उनमें जो आपस के अंदर जो रिश्ते थे, उनमें जो सद्भावना थी, वो उसके ऊपर एक सवालिया निशान लगा है संबित पात्रा जी। और जो बीज बोया जा रहा है ये काटना बड़ा मुश्किल है। ये जो दिल्ली का मेयर है जो ये फैसला कर रहा है, अगर आप इस बात से सहमत हैं कि ये गलत है तो कहिए टेलीविजन पे कि मेयर साहब आपकी बात गलत है। मैंने तो बोल दिया कि Rajasthan सरकार का जो फैसला है ये गलत है, उन्हें नवरात्र भी शामिल करना चाहिए था, क्योंकि सरकार किसी एक जाति की, एक धर्म की, एक वर्ग की नहीं होती है, सरकार सबकी होती है। लेकिन थोड़ा सा निष्पक्ष होकर के, दिल बड़ा करके, आपको परमात्मा ने और इस देश की जनता ने सत्ता दी है, आठ साल से इस देश की सत्ता में आप हैं, तो थोड़ा दिल बड़ा करिएगा।
हम्म। दिल बड़ा करेंगे क्या संबित पात्रा जी?
हम आपके दुश्मन थोड़े ही हैं, हम जो बात कह रहे हैं दिल बड़ा करिएगा।
गीता भट्ट जी, मैं उसके बाद फौरन आपके पास आऊँगी, एक बार जल्दी से उनकी बात हो जाए। ठीक है, दिल बड़ा करेंगे क्या जो सवाल उन्होंने पूछा है?
चित्रा जी, दिल बड़ा है, दिल बड़ा है, तभी तो जनता ने आशीर्वाद भी बड़ा ही दिया है। ये घरों घरों में राष्ट्र का निर्माण कर रही थी Congress. इतने वर्षों तक लोगों के गांव तक बिजली नहीं पहुंची थी, हम आए तो बिजली पहुंचाया हमने उन्नीस हजार गांव में, तब जाके बिजली का काम पूरा पूरा हुआ देश में। इतना बड़ा दिल था Congress पार्टी का। आप बताइए कि अभी तक एलपीजी सिलेंडर नहीं पहुंचे थे गांव-गांव तक, हम आए तो ये काम हमने पूरा किया, तब जनता ने जाके बड़ा आशीर्वाद दिया। इतना बड़ा राष्ट्र निर्माण किया Congress पार्टी ने कि टॉयलेट्स नहीं पहुंची थी गांव-गांव तक, करोड़ों टॉयलेट बना करके देश को देना पड़ा है, तब जाके देश की जनता ने आशीर्वाद दिया है। ये होता है बड़ा दिल का परिचय। बड़ा दिल का परिचय डिबेट से नहीं होता है, जो काम मोदी जी कर रहे हैं उस काम से बड़ा दिल का परिचय होता है। दूसरी बात मैं कहता हूं, बड़ा दिल, ये बड़ा दिल वन साइडेड ट्रैफिक में क्यों चलता है? बड़ा दिल जब कल गोरखपुर मंदिर के बाहर में मुर्तजा वहां पर लोगों को मारने में लगा था, उस समय तो आपने मुर्तजा के विषय में कुछ भी नहीं कहा, उस समय कहा बड़ा दिल दिखा दो। जब लाउड स्पीकर पे आजान होते हैं उस समय बड़ा दिल दिखा दो। मगर मुंबई में जब किसी ने हनुमान चालीसा लगाया, वहां तो आपकी सरकार थी, आपने उस व्यक्ति को गिरफ्तार किया, उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज की, तो कहां चला गया आपका बड़ा दिल? ये वन साइडेड बड़ा दिल क्यों है? कोई अगर हिंदू किसी मस्जिद के सामने जाके लोगों को मारने लगे तो यूनाइटेड नेशन तक आप कंप्लेंट लेके चले जाएं, उस समय कहां चला जाता है आपका बड़ा दिल? तो ये जो एक तरफा कार्डियोमेगाली है ना, वन साइडेड कार्डियोमेगाली, ये हार्ट फेलियर को जन्म देता है, इससे हार्ट फेल हो जाता है। और यही आप लोग कर रहे थे पचहत्तर वर्षों में, आप शांति के नाम पे देश को फेल कर रहे थे।
इस पर जवाब दे दीजिए सर दो लाइन में, उसके बाद गीता भट्ट जी मैं फौरन आपके पास आऊंगी। आचार्य जी,
अब देखिए चित्रा जी, डॉक्टर संबित पात्रा बहुत घुमा घुमा के बात को करते हैं और एकदम ऐसा झूठ भी ऐसा बोलते हैं सच लगे। अरे भाई, इस देश में Congress की जो सरकार थी, ये जो देश दिख रहा है आज, है जहां आज ये स्टूडियो, जहां चित्रा जी आप बैठी है, नोएडा किसने बनाया? Congress की सरकार ने बना। और ये गुड़गांवा, ये दिल्ली का विकास, ये मेट्रो, ये दिल्ली के तमाम फ्लाईओवर, ये किसके हैं? सरकार के, Congress की सरकार के then है। ये तमाम दिल्ली का जो रेलवे का जाल है पूरे देश के अंदर, दिल्ली में नहीं पूरे देश के अंदर, ये हवाई अड्डे, ये तमाम भारत पेट्रोलियम, ये, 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 ये बीएचईएल, ये सीएल, ये परमाणु बम, ये तमाम किसने बनाया? ये Congress ने, Congress की सरकार ने बनाया। और जो Congress ने बनाया आप उसे बेचने को, बेचने को तैयार हो रहे हैं, किसी को गिरवी रख रहे हैं। आप जो आपने तरह से आठ साल में काम कर रहे हैं संबित पात्रा जी, मैं उसकी भी सराहना करता हूं। देश में कोई भी प्रधानमंत्री जो भी आज तक रहे हैं, चाहे वो पंडित अटल बिहारी वाजपेयी रहे हों, चंद्रशेखर जी रहे हों, नरसिम्हा राव रहे हों, पंडित नेहरू रहे हों, लेकिन सब प्रधानमंत्रियों ने इस देश को आगे ले जाने का काम किया है, लेकिन नफरत के बीज नहीं बोए। आप भी देश को आगे ले जाने का काम कर रहे हैं, मैं आप पे अनर्गल आरोप नहीं लगाऊंगा, लेकिन जो नफरत के बीज बोए जा रहे हैं इसके लिए इतिहास आपको माफ नहीं करेगा।
ठीक है संबित जी, आ रही हूं मैं आपके पास। ठीक है सर, सारे अपने अपने काम गिना रहे हैं, तो फिर ये हिंदू मुसलमान करने की जरूरत क्यों है?
सर दस सेकंड चाहिए पड़ेगा, दस सेकंड।
अगर एक तरफ हिंदू, ठीक है, जल्दी से जल्दी से संबित जी बताइए। गीता भट्ट जी बहुत देर से इंतजार कर रही हैं, बोलिए।
नहीं नहीं, ये आचार्य जी बोल रहे हैं कि ये जो सब ऑफिस दिख रहा है आपका, जो ये स्टूडियो दिख रहा है, ये लैपटॉप, ये सब इन्होंने किया है। मतलब क्या सोच रहे थे पचहत्तर साल में हम ये पत्ता पहन के हम गुफा के अंदर रहते? मतलब ये तो ऐसे बोल रहे जैसे इन्होंने कमाल कर दिया। मतलब मैं पत्ता पहन के हम सब गुफा के अंदर बैठे रहते। ओहो, ये Congress, हमने पत्ता पहन सेट दिया हमें Congress पार्टी में, ये हमें बिल्डिंग में रहने को दे रहे हैं। ये किस प्रकार की बातें करते हैं? ज, ये आपने देश को कुछ दिया है तो परिवारवाद दिया है, करप्शन दिया है, कुछ तो बिल्डिंगें ऐसी भी बनेंगी। आप सोचिए, इसी कारण से जनता जनार्दन ने आपका ये हाल किया है। और जहां तक तुष्टिकरण का विषय है, तुष्टिकरण आप ही लोगों ने दिया है, इसमें किसी प्रकार का संशय नहीं है, किसी प्रकार का शक नहीं है। और मैं धन्यवाद करता हूं, कम से कम अब ये तुष्टिकरण की राजनीति समाप्त हो रही है। सब बराबर हैं, कोई हिंदू इलाका नहीं, कोई मुस्लिम इलाका नहीं, सब इलाका हिंदुस्तान का इलाका है।
तो यही तो मैं पूछ रही हूं ना कि रोजा के अवसर पर अगर इफ्तार करने के लिए किसी को मांसाहार की जरूरत हो तो वो दक्षिणी दिल्ली से कहां जाएगा? यही तो वो सवाल है। आप संबित जी सवाल का जवाब दीजिएगा, लेकिन गीता भट्ट जी सीधे आपके पास आते हुए, अब मौजूदा वक्त में एक तरफ हिंदू तुष्टिकरण, एक तरफ मुस्लिम तुष्टिकरण, देश किस तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है?
जी।
अगर त्योहारों को भी इस तरह से हम बांटेंगे और बिजली को लेकर, मांसाहार को लेकर इस तरह का फैसला करेंगे तो बहुत सारे सवाल जन्म देंगे। मौजूदा वक्त में कहां पर आकर खड़े हो गए हैं हम सब?
चित्रा जी, विडंबना यह है कि जो सरकारें और उनको चलाने वाली जो पार्टियां हैं, जो कि तथाकथित सेकुलरवाद से ग्रस्त हैं, आप देखें तो उन्हीं में इस प्रकार के जो नोटिस निकल रहे हैं।
हम्म।
अभी Rajasthan के विषय में सबने अपनी बात कही है, उसी तरह आप देखिए दिल्ली में दिल्ली सरकार का जल बोर्ड का नोटिस है जिसमें कहा गया है कि अगर कोई मुसलमान कर्मचारी है तो उसे दो घंटे की छुट्टी जो है वो जल्दी दी जाए।
जी जी।
लेकिन इसी प्रकार से भाई बहुत सारे लोग नवरात्रि का व्रत रखते हैं, उनके लिए भी तो इसी प्रकार का नोटिस निकाला जा सकता है। ये नहीं कह रहे कि क्यों निकाला है, लेकिन दोनों समुदायों के लिए जो नोटिस इस प्रकार से निकल सकता है ना। तो दुख की बात यह है कि जो लोग कह रहे हैं कि आप जब जो है सिर्फ हिंदू मुसलमान हिंदू मुसलमान करते रहते हैं, भाई अगर भगवान राम का अयोध्या में मंदिर बन रहा है तो क्या ये हिंदू मुसलमान है? अगर आर्टिकल 370 को जम्मू कश्मीर से में समाप्त कर दिया गया और जम्मू कश्मीर आज भारत का सच में जो एक इंटीग्रल पार्ट बन पाया है, तो क्या ये हिंदू मुसलमान हो रहा है? तो हिंदू मुसलमान की आपकी परिभाषा क्या है, पहले तो ये पूछना पड़ेगा। आज अगर आप देखें तो समाज में अगर बार बार ये बात आ रही है कि अगर, अगर आपने कहा कि कौन मीट को जो है कुछ दिनों के लिए एक इलाके के म्युनिसिपैलिटी के मेयर ने कहा है कि यहाँ मीट की दुकानें बंद रहेगा, तो ई कॉमर्स की दुकानें तो बंद नहीं है।
दक्षिणी दिल्ली, हाँ हाँ,
अगर कोई व्यक्ति खाना चाहता है तो वो ऑनलाइन ऑर्डर कर सकता है, ऑनलाइन तो कोई बंदी बंद, बंद नहीं किया गया है।
अच्छा, कितने लोग ऑनलाइन ऑर्डर करेंगे गीता भट्ट जी? कितने लोग?
जी नहीं, मैं ये कह रही हूँ कि विकल्प है।
और मेयर कौन होते हैं ये डिसाइड करने वाले, कौन क्या खाएगा, कब क्या खाएगा, कितने बजे क्या खाएगा?
देखिए, नहीं नहीं, देखिए किसी ने, देखिए किसी ने बंद नहीं किया है, किसी ने बंद नहीं किया।
ये क्या बात हुई? ऑनलाइन कितने लोग इस्तेमाल करते हैं?
अगर, अगर, अगर इसका बहुत लोग इस्तेमाल करते हैं, आजकल तो ज्यादा लोग ऑनलाइन ही मंगाते हैं जो भी सामान होता है, और खास करके कोविड की परिस्थितियों में तो ज्यादातर ऑनलाइन ही।
हाँ, मतलब ऑनलाइन मंगा सकते हैं, लेकिन वैसे बाकी दुकानें, छोटे दुकानदारों की दुकानें बंद करवा दीजिए, छोटे दुकानदारों की दुकानें बंद करवा दीजिए और ऑनलाइन से बड़े दुकानों को फायदा पहुंचाइए, यही कहना चाह रही हैं आप?
चित्रा जी आप हो चाहे मैं हूँ, हम सभी देखिए, नहीं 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 नहीं, देखिए ये विषय नहीं है। देखिए, देखिए समाज में, समाज में किसी भी इलाके में अगर वहां के रहने वाले व्यक्ति अगर किसी के, अब आप ये बताइए, मुंबई में
चित्रा जी,
आ रही हूं मुकेश जी।
उन्नीस सौ चौरानवे से ऑर्डर निकला हुआ है कि जैन समुदाय का जब फेस्टिवल वहां होता है, त्योहार होता है, तो वहां उन दिनों मीट की दुकानें बंद रहती है।
हम्म,
तो सरकार चाहे कोई भी हो, वो समुदायों को देखकर अगर, अगर किसी एक या दो दिन के लिए अगर दुकानों पे, दुकानों में अगर बंद कर रहा है तो उसको इस प्रकार से अगर आप देख रहे हैं, मतलब इसके, इसके पीछे आप हिंदू सुशासन क्यों कर रहे हैं?
तो यही तो सवाल पूछ रही हूं ना, ये रमजान की तस्वीरें भी दिखा रहे हैं, लोग रोजा रखे हुए हैं, इफ्तार के लिए आमतौर पर अमूमन इस्तेमाल किया जाता है मांसाहार का, तो ये लोग कहां जाएं फिर, ये लोग क्या करें? गीता भट्ट जी, आ रही हूं मुकेश जी।
देखिए अगर आप देखिए इसके लिए आप ये देखिए, किसी एक इलाके में किसी एक मेयर ने इसके ऊपर डिसीजन लिया है, कोई ये सरकार की, केंद्र सरकार की तरफ से कोई नीति नहीं आई है। और ये सर, आप देखें मध्य प्रदेश में कई, कई बार ऐसा होता है, यहाँ तक कि जो राष्ट्रीय दिवस होते हैं उनमें भी बंद रहती है दुकानें। तो क्या उन, अगर उस दिन कोई कहेगा कि मुझे आज ही मीट खाना है तो मीट की दुकान क्या खुलनी चाहिए? या उस समय जो है कोई कहे कि मुझे तो आज ही शराब पीनी है तो शराब की दुकान क्या खुलनी चाहिए?
अब कहां की बात कहां लेकर आप जा रही हैं, राष्ट्रीय दिवस ये सब नहीं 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 नहीं, कोई मेयर कैसे डिसाइड कर सकता है?
तो विषय तो बहुत सारे हैं। तो चित्रा जी विषय तो बहुत सारे हैं। कई मध्य प्रदेश में चाहे कोई भी सरकार हो, देखिए चित्रा जी,
ये अधिकार संविधान देता है। अब कम से कम खाने पीने की आजादी तो आप मत छीनिए लोगों से।
खाने पीने की आजादी तो बनी रहनी चाहिए।
आजादी सबको आजादी है, कौन रोक रहा है? आप ये बताइए कौन रोक रहा है?
ठीक है, मुकेश शर्मा जी को जोड़ना चाह रहे हैं। मुकेश शर्मा जी, लेकिन गीता जी की भी बात तो महत्वपूर्ण है और इसी के साथ थोड़ा बात को आगे बढ़ाते हुए देखिए, चर्चा के दौरान ही सुनिए ना मुकेश जी, ये खबर भी सामने आ गई Rajasthan को लेकर आपसे लगातार चर्चा हो रही थी।
मैं
जब बवाल ज्यादा बढ़ा तो रमजान शब्द भी हटा लिया गया और मुस्लिम बाहुल्य शब्द भी हटा लिया गया, यानी कि एहसास हो गया कि ब्लंडर हो गया है और करंट लग रहा है Congress को। हटा लिया गया, एक घंटे के अंदर ही यह फैसला ले लिया गया।
चित्रा जी, मैं मीट, मैं मैं
मुकेश शर्मा जी,
मैं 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 तो पहले ही आपको कह रहा था हमारे लिए सब बराबर हैं। मैं मीट की दुकान पे एक बात कहना चाहता हूं चित्रा जी, दिल्ली नगर निगम से मुझे और दिल्ली के लोगों को ये पूछने का अधिकार है कि मंदिरों के पास मीट की दुकान का लाइसेंस एमसीडी ने क्यों दिया? यही एमसीडी, BJP दो बार से एमसीडी में है, इन्हीं मंदिरों के पास मीट बेचने का लाइसेंस इसी भारतीय जनता पार्टी के एमसीडी ने दिया है और यही भारतीय जनता पार्टी की एमसीडी आज राजनीतिकरण करने के लिए कह रही है मीट की दुकान बंद कर दो। कौन क्या खाएगा यह अधिकार उसका है, लेकिन एमसीडी को यह जवाब दिल्ली के लोगों को देना होगा कि मीट की दुकानें मंदिरों के पास लाइसेंस क्यों दिया एमसीडी ने, कितने पैसे खाए गए, किसने पैसे खाए, उनको सस्पेंड करो अफसरों को जिन्होंने मंदिरों के पास लाइसेंस दिए हैं।
मैं पूछ लूंगी संबित जी से, पहले आप बताइए ये बैकफुट पर क्यों आना पड़ा Rajasthan में? सर ये मैं पूछ लूंगी, मैं पूछ लूंगी। ये Rajasthan में जब एक बार आदेश निकल गया था तो फिर शब्द वापस लेने की जरूरत क्यों आन पड़ी?
जी
गलती हो गई थी, बिजली का करंट लगा, लगा कि एक बड़ा वर्ग नाराज हो जाएगा इससे।
चित्रा जी, मैं, अरे मैं चित्रा जी कोई कोई करंट नहीं लगा। मैंने मैंने आपको, आप डिबेट निकाल के रिवाइंड कर लेना, मैंने आपको पहले कहा था कि उस जिले का नाम डॉक्टर संबित पात्रा बताएं जिन हिंदू के जिलों में बिजली नहीं जा रही, हम ठीक करवाएंगे। ऐसा है ही नहीं Rajasthan में।
मुकेश शर्मा जी, ऐसे गोल गोल बातें करके जनता को गुमराह मत कीजिए।
Rajasthan में सबको बिजली मिल रही है और सबको बिजली मिल रही है और अगर इसका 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 जवाब
अगर Rajasthan में सबको बिजली मिलती तो ये ऑर्डर क्यों पास होता कि मुस्लिम बाहुल्य इलाकों में बिजली की कटौती नहीं की जाए? सर झूठ बोलने की जरूरत नहीं है, साफ साफ स्पष्ट बातें कीजिए।
नहीं, मैं नहीं, मैं झूठ नहीं बोल रहा, मैं झूठ नहीं बोलता हूं, मुझे झूठ नहीं बोल, मुझे सच बोलने का सर्टिफिकेट किसी से नहीं चाहिए।
ये गोल गोल बातें करने की और जिले का नाम बताने की जरूरत नहीं है। यहां पर बैठकर जिले का नाम नहीं बताया जाएगा। Rajasthan की जनता ने आपको चुना है तो ये आपकी जिम्मेदारी है। प्रमोद कृष्णम जी ने भी कहा, वो आपके ही नेता हैं, वो कह रहे हैं कि धर्म के आधार पर फैसला नहीं लेना चाहिए सरकारों को,
हाँ, हमारी जिम्मेदारी है तो हम दे रहे हैं बिजली, हम झूठ नहीं बोलते हैं, झूठ बोलने वाले तो उधर बैठे हैं, हम झूठ नहीं बोलते हैं।
धर्म के आधार पर फैसला नहीं लेना चाहिए बिजली के मुद्दे पर, लेकिन लिया जा रहा है।
देखिए चित्रा जी, धर्म मैंने कहा है, मैंने पहले ही कहा था हमारे लिए सब बराबर है। अगर किसी जिले में बिजली नहीं है तो आप बता दें या संबित पात्रा जी बता दें कौन से जिले में बिजली नहीं है,
फिर वही बात ना मुकेश शर्मा जी, आपकी सुई एक ही जगह पर अटकी हुई है, एक ही जगह पर सुई आकर अटक गई है। जिले का नाम बताइए, जिले का आपको जनता ने चुना है, आप बताइए ना।
आप बताइए ना कौन से हिंदू जिले में बिजली नहीं है, आप बताइए मुझे।
आप क्या दावा कर रहे हैं? एक सेकंड मुकेश शर्मा जी, क्या आप दावा कर रहे हैं कि Rajasthan के सारे जिलों में बिजली बिजली जाती है, कटौती नहीं होती है?
आपके पास जानकारी नहीं, जानकारी नहीं है आपके पास। आप ही संबित पात्रा जी यहाँ हिंदू मुस्लिम करने के लिए बैठे हुए हैं,
मुकेश शर्मा जी आप बताइए ना, ऐसे गोल गोल बातें मत घुमाइए।
क्या बताऊं
क्या आप दावा करेंगे कि तमाम जिलों में बिजली जाती है, और अगर जाती है तो फिर ये नोटिस क्या कहता है जो जारी किया गया है?
मैं आपको फिर कह रहा हूं, नवरात्रों के दिनों में जिस समय लोग मंदिर जाते हैं, जिस समय हमारी बहनें मंदिरों में निकलती हैं, हमारे भाई मंदिरों में निकलते हैं, Rajasthan में शानदार व्यवस्था सभी धर्मों के लिए की गई है।
सर, आप कृपा थोड़ी ना कर रहे हैं, आप कृपा नहीं कर रहे हैं, ये आपकी जिम्मेदारी है, ये आपकी जिम्मेदारी है।
और रमजान के लिए यदि कोई ऑर्डर निकला है तो उसकी वजह है,
लेकिन मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र में बिजली अगर दी जाएगी और हिंदू बाहुल्य क्षेत्र का जिक्र नहीं किया जाएगा तो पूछा जाएगा कि हिंदू मुसलमान Congress की सरकार Rajasthan में क्यों कर रही है।
हाँ जिम्मेदारी है, हम जिम्मेदारी निभा रहे हैं, हम जिम्मेदारी निभा रहे हैं चित्रा जी।
लेकिन मीट को लेकर उन्होंने संबित पात्रा जी सवाल पूछे हैं। उन्होंने कहा कि पहले तो लाइसेंस आप ही देते हैं और फिर बाद में राजनीति चमकाने के लिए दुकानें बंद करवा देते हैं।
आप बताइए किसने लाइसेंस दिया पूछो।
संबित जी,
ये शांत हो जाएं। देखिए, मेरे को तो एग्जैक्टली पता नहीं है, मेरे को ये प्रोसीजर पता नहीं है, मगर अभी मैंने देखा कुछ लोगों ने ऑलरेडी ट्वीट करके भेज दिया है कि मैक्सिमम जो ये मीट के शॉप्स हैं ये पंद्रह बीस साल पुराने हैं, Congress के समय के ही लाइसेंस होल्डर्स हैं और
हम्म
बिल्कुल गलत है, आप लोगों को गुमराह कर रहे हैं आज तक पर बैठकर।
मोस्टली Congress जो ये जो मीट का व्यापार इत्यादि,
डॉक्टर संबित
मुकेश जी एक
तो ये अभी
पात्रा जी
बार उनकी बात पूरी
वो आप
गुमराह कर रहे हैं,
हो जाए। जब आप
नहीं नहीं
आपकी एमसीडी ने
बोल रहे थे तो वो शांति से सुन रहे थे,
ये बीच में क्यों
लाइसेंस दिए हैं,
ये
बोलते चित्रा चित,
आप रिकॉर्ड
बीच में बोलना ठीक नहीं है।
चित्रा जी
मुकेश शर्मा जी
चेक करवा लें,
ये क्या,
प्लीज,
आप गलत बयानी कर
ये चित्रा
मुकेश शर्मा
रहे हैं,
जी ये इस प्रकार के दंगे क्यों करते हैं आके?
जी प्लीज।
ये गलत बयानी कर रहे हैं,
चित्रा जी ये दंगे क्यों करते हैं? इनको इनके घर में पहले एक किलो मीट भिजवाइए, आप पहले मीट खाइए आराम से, आप चिल्लाइए मत।
गलत बयानी मत करिए आप, आप गलत बयानी कर रहे हैं, आपकी एमसीडी ने दिए हैं और पैसे लेकर लेकर
अरे आपको किसने मीट खाने से रोका है भैया? इनको पहले मीट दो। अरे आपको मीट खाने से किसने रोका है? क्यों गुस्सा हो रहे हो मेरे, क्यों मेरे? अरे इनको मीट दो पहले, ये मीट नहीं खा के मेरे पे गुस्सा हो रहे हैं। आप बताइए, आप खाइए ना मीट, किसने मना किया है आपको?
ये तो आप खाते हैं, अभी तो आप चुनाव।
कहाँ कहाँ मना, किसने मना?
वक्त हमें इतने की इजाजत देता है, लेकिन त्योहारों में ये जो हिंदू मुसलमान चल रहा है, कम से कम समाज के लिए वो कतई ठीक नहीं है। Rajasthan की सरकार का पहले लिया गया जो फैसला हो, हालांकि अब वो बैकफुट पर है, रमजान और मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र हटा लिया गया है। वहीं दक्षिणी दिल्ली को लेकर भी बार बार वहां के लोग सवाल पूछ रहे हैं कि क्या कोई मेयर इस बारे में फैसला करेगा कि किसको कब कहां पर क्या खाना चाहिए। इसी को लेकर dangal में हम चर्चा कर रहे थे।